आज मुझे रेस्टोरेंट वाला खाना खाने का मन कर रहा था तो सिर्फ 10 मिनट में मैंने बना के तैयार किया Handi Paneer और फटाफट से बनाए ये प्याज लच्छा पराठे। तो hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी लच्छा पराठा और Handi Paneer की recipe. बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस बन करके तैयार होती है। तो इसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे कि कटिंग चॉपिंग कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे तीन चार प्याज को छोटे साइज़ के बारीक बारीक स्लाइसेस में कट करके इस तरीके से इनके लच्छों को अलग कर लिया है। और यहाँ पे एक इंच अदरक के टुकड़े को हम इस तरीके से जूलियन कट कर लेंगे। अब यहाँ पे तीन मैंने मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे, जिसे रफली मैंने यहाँ पे चॉप कर लिया है। ये देखिए, दो हरी मिर्ची भी मैंने यहाँ पे ले ली है। अब लेंगे पनीर। तो मैंने यहाँ पे 250 ग्राम के करीब पनीर लिया है और इसे हम लंबे लंबे क्यूब्स में कट कर लेंगे। तो आप यहाँ पे पनीर की साइजेस को छोटे बड़े कर सकते हैं। वैसे Handi Paneer में बड़े बड़े क्यूब्स रहते हैं तो खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है। तो हम क्या करेंगे, इन पनीर को डीप फ्राई कर लेंगे। तो डीप फ्राई करने के लिए यहाँ पे फ्लेम को मैंने मीडियम रखा हुआ है और पनीर को हल्के हल्के हाथों से चलाते हुए बढ़िया से डीप फ्राई कर लेंगे। आप चाहे तो इसे थोड़ा सा तेल डाल करके सेलो फ्राई भी कर सकते हैं। तो मैंने इन्हें बढ़िया सा कलर आने तक फ्राई कर लिया है। अब पनीर चुई ना हो, कड़क ना हो, इसके लिए हमें इसे गर्म पानी में डाल देना है। तो पानी को मैंने पहले गर्म कर लिया था, उसके बाद इसमें थोड़ा सा नमक डाल करके पनीर को रख देंगे। इससे हमारा पनीर सॉफ्ट बना रहेगा। अब जो मैंने प्याज काटा था उस प्याज में से थोड़े से प्याज बचा लेंगे, लगभग एक प्याज के जितना, और बाकी प्याज को डाल करके हमें इसका इस तरीके से बिरिस्ता तैयार करना है। बिल्कुल ब्राउन कर लेंगे और इसके बाद हमें इसे ठंडा कर लेना है। अब यहाँ पे उसी तेल में मैंने तेल को निकाल लिया था और दो चम्मच तेल छोड़ दिया था और साथ ही उसी तेल में डाला है लहसुन, अदरक और इसी के साथ यहाँ पे मैंने थोड़े से काजू और यहाँ पे मेलन सीड रखे हैं, मतलब तरबूज के बीज। इन्हें हम अच्छे से भून लेंगे। तो रेस्टोरेंट में, ढाबे में आप देखेंगे कि बहुत ज़्यादा काजू का इस्तेमाल नहीं करते हैं, वो मेलन सीड का ही इस्तेमाल करते हैं। तो उससे फ्लेवर उनका जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा रिच आता है, क्रीमी बन करके तैयार होता है। वैसे काजू से भी होता है, लेकिन काजू की मात्रा वो थोड़ा कम डालते हैं। अब मैंने यहाँ पे टमाटर डाल दिया है और साथ ही थोड़े से धनिया के डंठल भी। धनिया के डंठल में फ्लेवर बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए मैंने इसे फेंका नहीं है, इसमें ही हमने इस्तेमाल कर लिया है। अब यहाँ पे थोड़े से खड़े गरम मसाले ऐड किए हैं, दो छोटी इलायची, दो लौंग और एक बड़ी इलायची मैंने इसमें ऐड किया है। और टमाटर सॉफ्ट होने तक हमें इसे पका लेना है। तो यहाँ पे टमाटर बढ़िया से सॉफ्ट हो जाएंगे, तब हमें इसे पैन से निकाल लेना है और ठंडा होने के बाद मिक्सर जार में डाल करके इसमें इसे हमें पीस लेना है। तो आप यहाँ पे चाहे तो थोड़ा सा दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन Handi Paneer में मैं यहाँ दही का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ।
और यहाँ पे जो हमने प्याज को लाल किया था ना, उसे भी हमें इसमें डाल करके थोड़ा सा पानी डाल करके पीस लेना है। तो बारीक इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। अगर ज़रूरत लगेगा तो थोड़े से और पानी का इस्तेमाल हम यहाँ पे कर लेंगे। तो मैंने इसे बढ़िया से स्मूथ पेस्ट तैयार कर लिया है। तो चलिए अब हम अपनी Handi Paneer की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे एक हांडी ले ली है। ऑब्वियसली हम Handi Paneer बना रहे हैं तो हांडी में ही बनाएंगे। आपके पास अगर मिट्टी का बर्तन नहीं है तो आप इसे रेगुलर बर्तन में बना सकते हैं। अब इसमें मैंने दो बड़ा चम्मच घी डाल दिया है, साथ ही डाला है कश्मीरी लाल मिर्च, लाल मिर्च, साथ ही ऐड करेंगे धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर, दो चुटकी हल्दी पाउडर। इसके बाद हरी मिर्च ऐड कर देंगे और जो थोड़े से प्याज बचा करके रखे थे उसे हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैं साबुत लहसुन का भी इस्तेमाल कर रही हूँ और जूलियन कट करके जो हमने अदरक रखा हुआ था उसे भी हम ऐड कर देंगे और जो हमने अभी ग्रेवी तैयार की उसे भी हमें इसमें डाल करके मिला लेना है। तो यहाँ पर आप थोड़ा सा पानी डाल दें मिक्सर जार में ट्रांसफ़र करके और इसके बाद थोड़ा सा नमक हम डालेंगे स्वाद के अनुसार। बहुत ही जल्दी और बहुत ही झटपट से ये Handi Paneer बन करके तैयार हो जाता है और आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। दस मिनट की रेसिपी है। अगर आपके घर में अचानक कोई मेहमान आने वाले हैं तो आप इस तरीके से बना करके रेस्टोरेंट वाला खाना उन्हें खिला सकते हैं और कोई यकीन ही नहीं कर पाएगा कि आप इतनी जल्दी इतनी झटपट से ये रेसिपी बना करके उन्हें खिला रहे हैं। तो मैंने यहाँ पे पनीर के क्यूब्स को भी डाल दिया। आप देख रहे हैं कितना सॉफ्ट है हमारा पनीर। साथ ही थोड़े से मखाना ऐड किया है मैंने और इसके बाद यहाँ पे मैंने धनिया पत्ती ऐड की है। तो मैंने यहाँ पे क्रीम नहीं ऐड किया है, मैं क्रीम ऐड करना भूल गई थी। आप अगर चाहें तो यहाँ पे अमूल फ्रेश क्रीम या फिर घर की ताज़ी मलाई एक चौथाई कप ऐड कर लीजिएगा, उससे बहुत ही बढ़िया रिच फ्लेवर आएगा। मैं भूल गई थी, इस वजह से मैं नहीं डाल पाई। अब यहाँ पे हम इसे ढक देंगे। अनफॉर्चुनेटली इसका ढक्कन में से टूट गया था तो इसलिए मैंने इस तरीके के छोटे ढक्कन का इस्तेमाल किया है। और इसे हम इस तरीके से आटे की लोई से इस तरीके से कवर कर लेंगे ताकि स्टीम बाहर ना आए और ये पनीर जो है हमारा दम में पकता रहे। अब इसी बीच हम फटाफट से बना लेते हैं अपना प्याज लच्छा पराठा। तो नॉर्मल जो आटा हम गूँथ करके रखते हैं उस आटे से मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ की रोटी बेल ली है। उसके ऊपर लगाएंगे ऑयल। बढ़िया से ऑयल लगाने के बाद यहाँ पे हम स्प्रिंकल करेंगे ज़ीरा पाउडर। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर स्प्रिंकल किया, थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर। तो आप यहाँ पे थोड़ा सा चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं। मैंने नमक भी ऐड किया है क्योंकि हम यहाँ पे आटे में नमक गूँथ करके नहीं बनाते हैं, तो इसलिए मैंने ऊपर से ही नमक ऐड किया है। हरा धनिया ऐड करेंगे, थोड़ी सी लाल मिर्च भी ऐड की है और प्याज को इस तरीके से हाथों से मसल करके ऐड करेंगे। और हाँ, प्याज को हमें यहाँ पे पतला पतला स्लाइसेस में कट करना है। आप चाहे तो बारीक भी कट कर सकते हैं, वरना जब हम इसे लच्छा बनाएंगे तो फट जाएंगे। तो यहाँ पे अब मैंने क्या किया, थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट किया और बीच से इस तरीके से कट करने के बाद हमें इस तरीके से राउंड राउंड फोल्ड कर देना है।
बहुत ही आराम से और फटाफट से ये हमारा लच्छा पराठा बन जाता है। बहुत ही झटपट सी रेसिपी है। आप इस तरीके से चाहे तो लच्छा पराठा बना करके सुबह के नाश्ते में चाय के साथ भी खा सकते हैं, या फिर आप चाहे तो इस तरीके से बना करके बच्चों के टिफ़िन में एग रोल बना करके भी दे सकते हैं, या फिर अगर आपके पास पनीर रखी हुई है तो थोड़े से पनीर के क्यूब्स कट कर लीजिए और उसे हम इसके ऊपर लगा करके जिस तरीके से रोल बना करके हम देते हैं उस तरीके से दे सकते हैं। तो ये लच्छा पराठा सिंपल चाय के साथ भी बहुत ही बढ़िया लगता है। तो ये मैंने इस तरीके से तवे पे डाल दिया है और मीडियम फ्लेम पे ही हमें इस पराठे को सेकना है, हाई फ्लेम पे नहीं सेकेंगे वरना इसका कलर जो है वो डार्क हो जाएगा और बढ़िया कलर नहीं आएगा। तो ये हमारा पराठा सेक करके पाँच मिनट में तैयार हो गया और इसी बीच हमारा जो Handi Paneer है वो भी रेडी हो गया है। तो यहाँ पे लगभग मैंने इसे पंद्रह मिनट पकाया है और पंद्रह मिनट पकाने के बाद इसका टेक्सचर देखिए, वाह ऑसम, एकदम मज़ेदार रेस्टोरेंट वाला हमारा Handi Paneer पंद्रह मिनट में बन करके तैयार हो गया है। तो इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपके घर में मेहमान आ रहे हो या फिर कुछ रेस्टोरेंट वाला खाने का मन कर रहा है तो इस तरीके से आप बना करके खा सकते हैं। तो ये देखिए पराठे का लच्छा इस तरीके से निकाल लीजिए, गरम गरम में ही तोड़ेंगे तो आराम से इनके लच्छे अलग-अलग हो जाएंगे और ये मज़ेदार सा लच्छा पराठा हमारा बन करके तैयार हो गया है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मुझे सपोर्ट ज़रूर करिएगा। मैं मिलती हूँ इसी तरीके की और मज़ेदार रेसिपी के साथ। Till then take care, bye bye.